नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर आपका अपने YouTube channel simple pharmacy study में। दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करेंगे, कई बार क्या होता है गांव देहात में या शहर में बिच्छू काट लेता है, बिच्छू काट नहीं बिच्छू डंक मार देता है। तो आज के इस वीडियो में यही समझेंगे कि ये जो बिच्छू है क्या है और ये बिच्छू का डंक आखिरकार भैया क्या होता है। इसके अलावा दोस्तों बात करेंगे कि इसके लक्षण क्या क्या दिखाई देंगे अगर आपके बिच्छू काट लेता है। इसके अलावा दोस्तों बात करेंगे कि ये जो बिच्छू है, जब आप डॉक्टर के पास जाएंगे तो उसका जो है डायग्नोसिस कैसे करते हैं, डॉक्टर कैसे पता लगाते हैं, इसका इलाज कैसे किया जाता है, इसमें कौन-कौन सी दवाइयाँ जो है डॉक्टर देते हैं। तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन पाने के लिए इस वीडियो को कंप्लीट देखें। साथ भी जो लोग चैनल पे पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें, अपना प्यार जरूर दिखाएं। सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं कि ये जो बिच्छू है ये आखिरकार है क्या और बिच्छू का डंक क्या होता है। तो दोस्तों अगर हम बात करें तो बिच्छू एक प्रकार का आठ पैरों वाला जानवर है। दोस्तों बात करें तो ये पूरी दुनिया में जो है गर्म शुष्क जलवायु में रहते हैं। बिच्छू के आगे के पंजे और एक लचीली पूंछ होती है। दोस्तों पूंछ की नोक में बिच्छू का डंक और दो ग्रंथियां होती हैं जिनमें एक जहरीला पदार्थ, जहर जिसको बोल सकते हैं, ये पाया जाता है। वैसे दोस्तों अगर हम बात करें तो दुनिया में बिच्छुओं की लगभग पंद्रह सौ प्रजातियां पाई जाती हैं, लेकिन उनमें से केवल तीस ऐसे बिच्छू होते हैं जो लोगों के लिए खतरनाक होते हैं। अब बात कर लेते हैं दोस्तों, अगर आपके बिच्छू डंक मार देता है तो इसके लक्षण क्या-क्या हो सकते हैं। तो सबसे पहला जो लक्षण है, जहां पे डंक मारेगा वहां की जो त्वचा होगी, स्किन होगी, वो लाल हो जाएगी। इसके अलावा वहां की स्किन में सूजन आ जाएगी वहां की त्वचा के आसपास। इसके अलावा दोस्तों जो है वहां पे आपके बहुत ज़्यादा दर्द महसूस हो सकता है, हल्के से लगाकर बहुत ज़्यादा तेज तक। वहां पे झुंझुनी महसूस होना, जलन महसूस होना, ये इसके जो है लक्षण हैं। बात करते हैं डायग्नोसिस के बारे में कि डॉक्टर इसका कैसे जो है भाई, जब डॉक्टर के पास आप जाते हैं तो क्या चीज़ वो देखते हैं, कैसे पता लगाते हैं। तो दोस्तों अगर हम बात करें तो इसमें एक टेस्ट होता है दोस्तों, जिसको बेसिकली टैप टेस्ट कहा जाता है, T A P T A T E S T, tap test. तो इसमें बेसिकली डॉक्टर क्या करते हैं, जहां पे डंक मारा है बिच्छू ने वहां पर जो है ऐसे मारते हैं। मारने से होता क्या है कि अगर आपके बिच्छू ने वहां पर काटा है तो जो दर्द होगा वो जो है तुरंत अचानक से काफी ज्यादा बढ़ जाएगा। तो ये एक प्रकार की रिएक्शन होती है जिससे डॉक्टरों को पता चलता है कि भाई आपके वाकई में बिच्छू ने डंक मारा है। अब दोस्तों आपको फटाफट बताते हैं, अगर किसी के बिच्छू डंक मार देता है तो भाई इसका इलाज कैसे किया जाता है। तो इलाज में दोस्तों शामिल है कि जो बिच्छू है, किस बिच्छू ने काटा है, इसके अलावा जो आपके लक्षण हैं वो कितने ज़्यादा सीवियर हैं। बात करें तो अधिकांश लोगों में अगर कोई बिच्छू काटता है तो वहां पर डॉक्टर की सलाह की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती है।
bichhu ke dank के इलाज के लिए जो है कई सारी चीजें आप कर सकते हैं। जो सबसे पहली चीज है, जब भी जो है बिच्छू डंक मारे तो डंक मारने वाले स्थान को आपको साबुन और पानी से साफ करना चाहिए। इसके अलावा उस जगह पर आपको बर्फ या फिर कोल्ड कंप्रेस लगाना है ताकि जो दर्द है उसमें आपको राहत मिल सके। बात करें दवाइयों के बारे में तो कुछ क्रीम का भी आप उपयोग कर सकते हैं, जिसमें कॉर्टिकोस्टेरॉइड क्रीम हो गई, जैसे कि हाइड्रोकॉर्टिसोन क्रीम हो गई, इमेज में दिख रहा होगा। इसके अलावा दर्द को कम करने के लिए जो है इसमें आप कोई दर्द निवारक टैबलेट खा सकते हैं, जैसे कि डिक्लोफिनेक या नॉर्मल पैरासीटामोल आप ले सकते हैं। इसके अलावा अगर मान लीजिए कि आप डॉक्टर के पास जाते हैं तो वहां पर डॉक्टर इसका लक्षणों के आधार पर भाई इलाज करते हैं, जिसमें से डेक्सामेथासोन इंजेक्शन डॉक्टर आपको दे सकते हैं, कॉर्टिकोस्टेरॉइडल मेडिसिन है। इसके अलावा दोस्तों एक बहुत ही पॉपुलर इंजेक्शन है जो कि है लिग्नोकेन हाइड्रोक्लोराइड। जब ये इंजेक्शन लगाया जाता है तो जहां पे डंक मारा है वहां पर दिया जाएगा और स्किन में डायरेक्ट लगेगा, लोकल एनेस्थेटिक की तरह ये काम करता है, तो ये उस पार्ट को सुन्न कर देता है, जिससे पेशेंट को जो है दर्द और जलन ये सारी समस्याओं में तुरंत राहत मिल जाती है। इसके अलावा दोस्तों डॉक्टर आपके लक्षणों के आधार पर इसको दूसरा ट्रीटमेंट भी दे सकते हैं। बात कर लेते हैं कि आपको डॉक्टर के पास कब जाना चाहिए। तो दोस्तों अगर मैं बात करूं तो मान लीजिए कि आपको अगर आपके शरीर में एलर्जिक रिएक्शंस होने लगती हैं तो तुरंत अपने डॉक्टर के पास जाना चाहिए। कुछ सिम्टम्स मैं आपको बता देता हूं, जैसे कि मान लीजिए कि अगर आपको सांस लेने में कठिनाई होने लगती है, इसके अलावा बहुत ज़्यादा सूजन आ जाती है, बार बार उल्टियां होने लगती हैं, तो वहां पर जो है आपको डॉक्टर से अपने जरूर जो है मिलना चाहिए। वहीं पे दोस्तों अगर हम बात करें तो अगर मान लीजिए जो ये बिच्छू है किसी बच्चे में काटता है तो ज़्यादा सीरियस होगा मामला, इसलिए बच्चे को तो तुरंत डॉक्टर के पास जरूर ले जाना चाहिए, क्योंकि बच्चे का जो बॉडी होता है वो छोटा होता है, इसलिए जो जहर होता है वो तुरंत असर दिखाने लगता है। तो दोस्तों यही था आज का वीडियो। बिच्छू जिसको स्कॉर्पियन बोलते हैं, अगर डंक मार दे तो उसका क्या कुछ इलाज है, कैसे क्या कौन सी दवाई दी जाती है। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। तो सब्सक्राइब कर लीजिए अपने YouTube channel simple pharmacy study को। मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, टेक केयर, बाय।